नमस्कार। भारतीय सनातन वैदिक परंपरा में कुछ दिन ऐसे होते हैं कि जिसको अबूझ मुहूर्त दिन कहा जाता है या फिर उनको स्वयं सिद्ध मुहूर्त दिन कहा जाता है। ऐसा कहा गया है कि वह दिन सभी तरह के कार्यों में अति शुभ रहते हैं और उस दिन ग्रहों की चाल को भी नहीं देखा जाता और सभी तरह के शुभ कार्यों में वैसे दिन सिद्ध माने गए हैं। vasant panchami भी ऐसा ही एक दिन है। अब किस तरह के कार्य vasant panchami के दिन हमें करने चाहिए ताकि हमें सफलता मिले और उसके पीछे क्या रहस्य है उसके बारे में आज का यह वीडियो है। सर्वप्रथम तो vasant panchami का एक अन्य नाम भी है और उसका नाम है मदन पंचमी। अब यहाँ पर मदन का अर्थ है कामदेव और काम का अर्थ है यौवन, लस्ट, लव, एंथुजियाज्म, भोग की इच्छा इत्यादि। स्वयं शंकर भगवान ने पुराणों में इसके बारे में बात की है कि कामदेव कहाँ कहाँ पर रहता है और वेद व्यास जी ग्रंथ में लिखते हैं, यौवनम स्त्री च पुष्पाणि सुवासानि महामतेः गानम मधुराश्चैव मृदुल अंडज शब्दकः उद्यानानि वसन्तश्च सुवासाः चंदन आदयः संगो विषयसक्तानां नराणां गुह्य दर्शनम। अर्थात लिस्ट बहुत लंबा है, लेकिन अगर हम समराइज करें तो ये समझ में आता है कि young age, love, lust, music, dance जैसे मनोरंजक क्षेत्र या फिर मनोरंजन विषय जिससे मन को आनंद मिलता है, वैसे विषयों में कामदेव रहता है। उसका अर्थ ये हो गया कि vasant panchami के दिन इस तरह के कामों में भी सफलता मिलती है। अब vasant panchami के दिन हम शादी तो करते ही हैं, हम विवाह भी करते हैं, हम जिन चीज़ों से हमें आनंद मिले वैसे कर्म भी करते हैं, लेकिन vasant panchami को अगर हम किसी, किसी भी व्यक्ति को पूछे तो वो कहेगा कि vasant panchami तो सरस्वती के पूजन का दिन है, वहाँ पर सरस्वती का पूजन किया जाता है। और वो सच भी है, क्योंकि पुराणों में स्वयं श्री कृष्ण भगवान ने ये कहा है कि vasant panchami के दिन जो व्यक्ति सरस्वती देवी का पूजन करेगा उसको ज्ञान का लाभ होगा और जीवन में उन्नति मिलेगी। अब जिन वेद व्यास जी ने पुराणों में कामदेव के बारे में बात की थी, उन्हीं ने ब्रह्म वैवर्त पुराण में सरस्वती का स्वरूप समझाते हुए ये कहा है, शुद्ध सत्व स्वरूपा च शांत रूपा सरस्वती। अर्थात सरस्वती देवी जो है वह देवी है शांत सत्वगुण प्रधान वाली। अभी आप दोनों चीज़ें देखो, एक कामदेव का स्वरूप और ये सरस्वती का स्वरूप, दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी है। काम मेल एनर्जी है, सरस्वती फेमिनाइन एनर्जी है। काम काम है और सरस्वती राम है। काम लस्ट की बात करता है, सरस्वती लिबरेशन की बात करती है। काम लव, हार्ट, माइंड उस तरह की बातें करता है, जबकि सरस्वती देवी जो है वह इंटेलेक्ट, विवेक, उन सब चीज़ों की बात करती है। अगर शॉर्ट में कहना चाहूँ तो मैं ये कह सकता हूँ कि काम एंटरटेनमेंट की बात करता है और सरस्वती एजुकेशन की बात करता है। काम रंगीन है जबकि सरस्वती सफ़ेद है। सो एक जगह पर कलर है और एक जगह पर वाइट है, कलरलेस या सभी कलर जिसमें आ जाते हैं वह वाइट कलर है। अब संक्षिप्त में जाए तो ये कह सकते हैं कि काम लौकिक है और सरस्वती अलौकिक है। अब मज़ा ये है कि vasant panchami के दिन चाहे वह काम एजुकेशन के रिलेटेड हो या एंटरटेनमेंट के रिलेटेड हो, चाहे वह काम हार्ट का हो या फिर वो काम इंटेलेक्ट का हो, वह काम रंगीन हो या वह काम शांत हो, इन सभी तरह के कार्यों में सफलता मिलती है और इसीलिए vasant panchami का इतना इम्पोर्टेंस है, क्योंकि दोनों तरह की एनर्जी, मेल और फीमेल, यिन और यांग, लौकिक और अलौकिक, सभी तरह के कार्यों में vasant panchami के दिन हमें सफलता मिल सकती है अगर हम योग्य मार्गदर्शन से काम करें। अब इतना इम्पोर्टेंस क्यों दिया गया है उस दिन को, वो समझने के लिए हमें उनकी पौराणिक कथाओं को भी समझना पड़ेगा। सबसे पहले हम बात करते हैं लॉर्ड ऑफ लव यानी कि कामदेव की। और वामन पुराण में नारद जी पुलस्त्य ऋषि से यह पूछते हैं कि ये कामदेव कौन है, और उनके जवाब में ऋषि यह श्लोक कहते हैं, कंदर्पो हर्षतनयो यः असौ कामो निगद्यते स शंकरेण सदग्धो हि अनंगत्वम उपागतः। अर्थात यह कंदर्प हर्ष का पुत्र है, इसे ही काम कहा जाता है। शंकर की नेत्राग्नि, that means Shankar की नेत्र में से निकलने वाली अग्नि के द्वारा यह भस्म हो गया था और इसीलिए वह अनंग है। अनंग अर्थात बिना शरीर का। और ये जो कामदेव की जो स्टोरी है कि कैसे ये हुआ, उसके बारे में भागवत पुराण में भी आता है, मत्स्य पुराण में भी आता है और वामन पुराण में भी आता है और शिव पुराण में भी आता है। अगर संक्षिप्त में कहूँ तो एक तारकासुर नामक राक्षस था। अब ये राक्षस ने ऐसा वरदान प्राप्त कर लिया कि सिर्फ और सिर्फ शंकर भगवान का पुत्र ही उसको मार सकता है। अब शंकर भगवान तो सती के देह विलय के बाद तपस्या में लग गए थे, समाधिस्थ हो गए थे, तो जब उनकी आंख ही ओपन नहीं थी तो शादी कहाँ से होगी। उधर वहाँ पर पार्वती जी का जन्म होता है, वो तपस्या करती है, लेकिन अब प्रश्न ये उपस्थित होता है कि महादेव की तपस्या को भंग कौन करे। और तब लोग जाते हैं विष्णु भगवान के पास। विष्णु भगवान तब ऐसी सलाह देते हैं कि तुम इंद्र को साथ लेकर कामदेव के पास जाओ, कामदेव ये करने में समर्थ है, इनसे ये हो जाएगा। अब जब सभी देवताएं कामदेव के पास जाते हैं, कामदेव बात सुनते हैं और सुनने के बाद उनको एक बात तो समझ में आ जाती है कि शंकर का ध्यान भंग करना, उसका अर्थ है मृत्यु। मेरी तो मृत्यु हो ही जाएगी, लेकिन अगर मेरे मरने से पूरे समाज का कल्याण होता है तो चलो मैं ये बलिदान देने के लिए तैयार हूँ, ऐसा कहकर कामदेव तैयार होता है। आपको जान के आश्चर्य होगा कि गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरित मानस के बाल कांड में एक अद्भुत चौपाई, कुछ चौपाइयाँ बोली गई है कामदेव के द्वारा, उसमें से एक चौपाई ये भी है और वो बताती है कि मुझे पता है कि शंकर भगवान का ध्यान भंग करने से मेरी मौत हो जाएगी, फिर भी लोक कल्याण के लिए, उपकार के लिए मैं देह त्यागने को तैयार हूँ। आप चौपाई देखें। तदपि करब मैं काजू तुम्हारा, श्रुति कह परम धर्म उपकारा, परहित लागी तजही जो देही, संतत संत प्रसंग ही तेही। अब आगे की कथा हम सबको पता है। कामदेव शंकर का ध्यान भंग करते हैं, सामने पार्वती जी उपस्थित होती है, उन दोनों का विवाह हो जाता है, फिर कार्तिकेय का जन्म होता है और कार्तिकेय तारकासुर का वध करता है। अब इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि शंकर भगवान का ध्यान भंग करना वो अति मुश्किल कार्य था और kind of a impossible task था।
वो करने के लिए कामदेव ने भी अपनी ओर से रिसर्च की और ऐसा दिन ढूंढा गया कि जब ग्रहों की चाल या सूर्य और चंद्र की जो अवकाश में स्थिति है वह इस तरह की हो कि उस दिन सफलता मिलनी सुनिश्चित हो जाए। तो दिन आ गया vasant panchami का। लेकिन बात यहाँ पर भी ख़त्म नहीं होती। बात आगे ये आती है कि कामदेव को ये लगा कि सिर्फ ग्रहों की चाल से काम शायद न भी हो, तो मुझे, क्योंकि ग्रह जो है वह सेलेस्टियल एटमॉस्फेयर है, अवकाश का एटमॉस्फेयर है, लेकिन पृथ्वी के ऊपर भी मुझे कुछ एटमॉस्फेयर क्रिएट करना पड़ेगा और पृथ्वी का जो एटमॉस्फेयर है वह एटमॉस्फेयर है ऋतु या सीज़न। तो कामदेव ने ये सोचा कि मुझे vasant panchami का दिन तय हो गया, लेकिन जो ऋतु चाहिए मुझे उसके लिए वह ऋतु है वसंत ऋतु। अब आपको पता होगा कि वसंत ऋतु आती है चैत्र और वैशाख मास में, जबकि vasant panchami का जो दिन है वह तो उससे 40 दिन पूर्व माघ शुक्ल पंचमी को आता है। अब 40 दिन पहले उस ऋतु का हमें क्रिएशन करना था। तो आपको जान के आश्चर्य होगा कि बाकी की अन्य जो 5 ऋतु थी उन ऋतु ने अपने अपने 8 दिन उस दिन को दे दिए। सो एट इंटू फाइव अगर हम करोगे तो 40 आएगा। That means वसंत ऋतु आए उससे पूर्व 40 दिन पूर्व vasant panchami का आयोजन होता है। vasant panchami की एनर्जी इतनी पावरफुल होती है उस दिन कि अगर हमें उसका योग्य उपयोग करना आ जाए तो शिव जैसे तपस्वी के जीवन में रस लाना जैसा दुष्कर कार्य भी सफलतापूर्वक हम कर सकते हैं। सो हमारे जीवन में जो भी कार्य हमें दुष्कर लगते हैं, इम्पॉसिबल टास्क लगते हैं, वो सब अगर हम vasant panchami के दिन किसी योग्य गुरु के मार्गदर्शन के द्वारा अगर हम उस कार्य के लिए प्रवृत्त हो तो सुनिश्चित तौर पर हमें सफलता मिल सकती है। यह कहने का आशय है ये कामदेव की कथा का। इतना ही नहीं, अगर इसके बाद हम बात करते हैं सरस्वती देवी के प्रागट्य की कथा की। अब उनके लिए पुराणों में अलग-अलग कथाएं आती है। कुछ पुराणों में ये कथा आती है कि ब्रह्मा जी ने सृष्टि का सृष्टि का सृजन किया, लेकिन सर्जन करने के बाद जो सृष्टि बनी थी उसमें जीवन ही नहीं था, उसमें संवेदना नहीं थी, उसमें अभिव्यक्ति नहीं थी। तो जीवन आए, अभिव्यक्ति आए, उसके लिए एक्सप्रेशन की देवी दैट मीन्स सरस्वती का ब्रह्मा जी ने क्रिएशन किया। ये कथा एक है। लेकिन ब्रह्म वैवर्त पुराण में vasant panchami के लिए एक अन्य दिन भी दिया गया है। अब ये सरस्वती का जो प्रागट्य हुआ वो vasant panchami के दिन हुआ है, वो सभी शास्त्रों में कहा गया है और सभी शास्त्रों ने उसका स्वीकार भी किया है। लेकिन ब्रह्म वैवर्त पुराण में ये कहा गया है कि परमात्मा के मुख से सरस्वती देवी का प्रागट्य हुआ है। आप ब्रह्म वैवर्त पुराण का श्लोक देखें। आविर्बभूव तत्पश्चान मुखतः परमात्मनः एका देवी शुक्लवर्णा वीणा पुस्तक धारिणी। अर्थात हमारा काम कोई भी क्यों ना हो, चाहे हमारा काम एंटरटेनमेंट का है या फिर हमारा काम एजुकेशन का है, हमारा काम लौकिक है या हमारा काम अलौकिक है, या फिर उससे भी आगे जाकर चाहे हमें कोई ऐसा कार्य लग रहा है जो कि इम्पॉसिबल टास्क है, उन सभी कार्यों में किस तरह से सफलता दी जाए उसका जो श्रेय जो है वो जाता है सरस्वती देवी को। अगर आपके जीवन में अति दुष्कर कार्य है तो उस दुष्कर कार्य को सफलतापूर्वक करने के लिए आपके पास बुद्धि होना अति आवश्यक है। और इसीलिए vasant panchami के दिन सरस्वती देवी की उपासना करने का प्राधान्य दिया गया है, क्योंकि हमें बुद्धि देने का कार्य सरस्वती देवी करती है। तो सर्वप्रथम तो आप इस पृथ्वी के किसी भी प्रदेश में रहते हो, वहाँ पर क्योंकि प्रत्येक देश में अलग-अलग समय पर vasant panchami का प्रागट्य होगा, तो आपको किसी विद्वान ज्योतिषी से ये पूछना चाहिए कि आपके प्रदेश में vasant panchami कब है। ये जानकर किसी विद्वान से आपको ये भी जानना चाहिए कि फला कार्य मेरे लिए अति दुष्कर कार्य है या फिर मुझे फला कार्य में सफलता चाहिए, तो उस सफलता प्राप्त करने के लिए मुझे क्या करना चाहिए वो आपको किसी विद्वान से पूछना चाहिए। और उसके मार्गदर्शन के द्वारा अगर आप उसका मार्गदर्शन लेकर अगर आप कार्य करोगे तो vasant panchami के दिन के अंदर उस तरह की ताकत है कि आप सुनिश्चित तौर पर सफलता प्राप्त कर पाओगे। ऋग्वेद में ऐसा स्पष्ट कहा गया है कि सरस्वती देवी जो है वह परम चेतना है और वो विश्व को चलाने वाली यूनिवर्सल एनर्जी है। हमारी बुद्धि, प्रज्ञा एवं मनोवृत्ति को रक्षण देने वाली देवी है। आप ऋग्वेद की ऋचा देखें। प्रणो देवी सरस्वती वाजेभिर वजिनीवती धीनामणि त्रयवतु। सो आने वाली ये vasant panchami एक ऐसी ऊर्जा उसके अंदर समाये हुए है, ग्रहों की ऐसी विशिष्ट परिस्थितियाँ उस दिन तय होती है, ऋतुओं का बल इस तरह का मिलता है कि अगर हमारे जीवन में जो हमें इम्पॉसिबल टास्क लग रहा है, या फिर आइदर एजुकेशन का काम है या फिर एंटरटेनमेंट का काम है, ऐसा कोई रूटीन कार्य भी क्यों ना है, अगर हम vasant panchami के दिन का उपयोग अच्छी तरह से करेंगे तो हमारे जीवन में सुनिश्चित तौर पर सुख, शांति और समृद्धि को प्राप्त कर पाएंगे। शुभम भवतु। प्रणाम।